हेलो स्टे जिरども to my Channel आज हम पढ़ेंगे Binomial theoremκα next part next part ओंपढ़ेंगे वो क्या है ? Binomial theorem for any index टेखे पहले जो हम पढ़ रहे तो integral index को पढ़ रहे थे integral index जैसे positive जो भी होता है one power होगी index या मतलब होता power मैं आपको बता चुका हूं तो one, two, three hundred power हुआ और कितने भी पावर हो लेकिन क्या होनी चाहिए ना तो नेगेटीव हो और ना ही क्या हो आपकी era अब जो क्या सबब्रktion क्लियर है ना तो यह सब सारी की सारी वीडियोज होएंगी मैं इनहीं पर वीडियो बनाऊंगा क्लियर है ना आप देखो पहले पढ़ता है इस रेजनल लंबर अगर एंड क्या हो जाए हमारा रेजनल लंबर हो जाएगा तो इसके लिए जो एकस्पेंशन होगा कुछ अलग होगा पहली चाइस कोई एकस्पेंशन अलग नहीं है जो मैंने आपको पढ़ा दिया है ना पछला वाला जो एकस्पेंशन था कोंसेप्ट कॉंसेप्टी वीडियो में जो बताया था सेम वही है nc1 यही होता था ना nc1 तो जब मैं nc1 बढ़ रहता था देखो nc1 की वैल्यू क्या होती है n के बराबर ही होती है अगर मैं 2c1 लिखता हूं तो क्या बताया था मैंने 2 factorial divided by 2-1 factorial और 1 factorial यही तो था अब 2-1 तो 1 factorial होता है 1 factorial का 1 आदा तो वही वैल्यू आ जाती है यह मैं आपको पहले ही बता चुका हूं तो इसलिए किसके बराबर होगी n की बराबर रहेगा जो भी फ्रेक्शनल वैल्यू हमारी रहेगी 2 by 3 रहे या 4 by 5 रहे जो भी रहेगा ठीक है न तो 1 प्लस nx अब नीचे क्या रहा था 1.1 इंटू रहा था ठीक है ना 1.2 लिख सकते हैं तो देखो 1 इंटू 2 इसको क्या बोल सकते हैं 2 इंटू 1 क्या होता है 2 factorial की पराबर ही दो होता है क्लियर है न इसलिए मैंने 2 factorial लिख दिया इसका और समझने का एक और तरीका है देखो x2 तक पहुंचे होंगे तो 3 factorial simply n n n minus 1 2 तक गए दे तो दो बार खुला इसको तीन तक गए तो n n minus 1 और n minus 2 minus करते गए और 3 factorial कर दिया तीन बार खोल दिया x q के लिए 3 factorial लिखते है इसी है न सेम आपर 4 के लिए खोलेंगे तो n n minus 1 n minus 2 और कहां तक जाएंगे n minus 3 तक एक कम रहा जाएगा और factorial क क्या हो जाए एक 4 का factorial clear है ना सेम आगे तक जाएंगे आर के लिए जो बेल लिए किसके लिए x की पावर आर के लिए उसके लिए क्या होगा n n minus 1 n minus 2 n minus 3 और क्या करेंगे एक कम था ना n minus 2 तो उसमें क्या हो जाएगा आर तो रहेगा लेकिन आर मैसे क्या कम बगर देंगे ए पर लगए ना यही हमारी क्या हो जाती है जन्रल टाम पैसको क्या बोले दें हां डर नल यहां समझा हो एन मैंस 1, n-1, n-2, n-3, जहां तक कहां तक n मैंसे कितना माइनस होना चाहिए, r प्लस 1, r जो find करनी का तरीका था, जो मैं आपको पहले बता चुँक हूँ, जो shortcut तरीका है, वही रहेगा, कुछ नहीं, change कुछ नहीं होना है, r को find करना है, जैसे x प्लावर कॉफिसेंट में तो आमें आर्फाइंड करना होता है आयंड जो फाइंड करनी का जो पॉजिटिव इंट्रिगल के लिए सौटकुट बताया है वही सेम रहेगा कोई चिंजिस नहीं होगा सौटकुट में किलियर है अब देखो Xtension of X plus A अब Xtension ये भी थो था हमारा X plus Y की पावर क्या था N तो इसमें क्या हो जाए वही rational number के लिए पहली चीज rational number के लिए rational इंडेक्स होगा सिर्फ पहली चीज और है मैं एक ओर चीज़ बतारहूँ आपको ये जो मैं बतारहूँ सिर्फ rational index के लिए बतारहूँ लेकिन दो पहले के सब्सक्राइब लेते हैं आ किसमें ए धर होगा एक्स जो यह डिजिट ना पहली डिजिट मैं बता चुका हूं पहली टर्म और यह सेकेंड टर्म बताया है न मैं कही बार तो आपको क्या होगा एक्स जो है वो बड़ा होगा एसे एक्स क्रेटर दन ए तो हम क्या माल लेंगे डैट इस a divided by x क्या होगा a divided by x तो क्या common ले लिए हमने x को हम इसमें से common ले लेंगे और वो क्या होगा छोटा होगा हमेशा 1 से a divided x छोटा होगा बन से वो कैसे मैं आपको बता देता हूं देखो कुछ नहीं x को इसमें से common ले लूँ यहां मैंने common लेके दिखा दिया है मैं दुबारा बता रहा हूँ आपको यहां लेक तो दिया है अगर मैं इसमें से common ले लूँगा तो क्या आएगा x दुबार आगया यहां क्या बचेगा 1 1 प्लस a divided by x की पावर है यह हमारा होगा के लिए अब इसका expansion कैसे खोलेंगे एजी expansion है जो x की पावर n तो same रहेगा अब खोलने के लिए किसको खोलना है इसको खोलना है इसको खोलना तो आपको आता ही है 1 प्लस a की पावर x को तो easy है कुछ नहीं होगा मैं समझा चुगा हू simple x है तो वहां क्या जाएगा a upon x a upon x की पावर 2 a upon x की पावर 3 simple है ना मतलब इसके लिए क्या हो जाएगा यहीं इंडेक्स रहेगा क्लियर है simply यह solve हो जाएगा लेकिन case कौन सा होगा जब हमारा क्या होगा x जो है वो बड़ा होगा एसे अगर case 2 में case 2 समझ लेते हैं x सेंपल सी बात क्या है जो डिजिट बड़ी होगी उस dedic लेंगे अब एक का कॉमल लेंगे तो डिजिट क्या अपॉंछ गेंगे यहीं तो रह जाएगा अंदर एक्स अपॉन एक लेस्देन होगा किससे पंस सिंपल ए लिख देंगे अब जब हम एक कॉमन ले लेंगे तो एक की पावर एंड फ्रेक्शन क्या बनेगा क्या कुछ भी लिख दो बन प्लस क्या लिख देंगे आप एक्स अपॉन ए उल्टा मतलब यह था अगर देखो मैं जब पॉजिटिव इंट्रिगल पावर बढ़ा रहा था आपको तो सिंपल क्या कह रहा था मैं कि आपकी अगर एंड इसका क्या है इंडेक्स है तो हमारी टर्म कितनी होंगी टर्म बताई थी न मैंने अगर एंडेक्स है तो टर्म होंगी हमा यहां पर लिख चुगा हूँ, लेस देन इक्वल टू बनके, जो मैं यहां पर लेक्ट चुगा हूँ, लेस देन इक्वल टू 1, क्लियर है, आप क्या का होगे, अगर पॉजिटिव इंटिगल पावर है, पॉजिटिव टम है, तो आप सिम्पल बोल दोगी, टर्म कितनी हाए लेकिन अगर को टंग क्या है हमारी है नेगरेड़ है या रेस्नल दौनों तो कि दूक है तो क्या बोलना कितनी होगी है इंफनिट्टी खूगी कि यहां तक आपको समझ में आ गया होगा मैं आ नेगेटिव डिजिट के बारे में बता देता हूं जब नेगेटिव होगी बहुत ही इसी है नेगेटिव डिजिट इस पर मैं कोशन करा के दिखा दूँगा कोशन के थूरू आप अच्छे से समझ जाओगे कि लिए रहे ना ओके अब देखिए इसमें पढ़ते हैं जब हमा और माइनस का एन ओ दोनों चीज यहाद रखना माइनस का एन ओ उपर नीचे दोनों माइनस माइनस तब के लिए क्या होगा देखो बन प्लस एन एकस प्लस रहेगा इसमें कोई चेंजेज नहीं है एकस Q तो फ्रीफिंतिरी हाएगा खुलेगा T 너 लेगए अन फलस एन फ्र्रास टुट तक एन फलस एस के रहेगा इसके जर्यलbad अंप्लस 1 अन फ्लस 2-एन फ्लस 3 और क्या हुआएं ग्लस देखो two है यहाँ तो सिंपल सी बात हैчески ज cosm !!! Rule और शिंद्ल ईक हम रहेगा प्लस मैनस का वो जंजट है नहीं और सिंपल क्या हो जाएगा एक्स की पावर इंटू आर्फेक्टोर्य एक्सिपावर रार क्लियर रहे ना डडडड़ इस इंफिनिटी तो यह सिंपल प्लस के लिए रहेगा लेकिन अगर देखो हमारा इंडेक्स तो नेगेटिव रहे नही इंडेक्स भी माइनस और नीचे की वेल्यू भी माइनस तब क्या हो जाएगा तो सारी डिजिट प्लस में रहेंगी और यह प्लस में चलता रहेगा सिंपल सी अगर उपर माइनस हो नीचे प्लस हो तो कुछ नहीं वही ऑल्टरनेट रहेगा जो मैं पॉजिटिव इंट्रेगल में बताया था क्या रहेगा जो और पाबर है उसमें माइनस कर देंगे यह क्या है प्लस यह क्या बन वाला था तो माइनस यह टू वेक्टोरियल मांस का वन इंटू र है ऑगर और और है तो मैनस रहेगा है और प्लस है मतलबbas जाएक क्योंकि एकर द कंप रहेगी इंफिनिट्टिव रहेंगी चाहे लेगन रिशनल कुछ नहीं है इन वहां को कॉंसेप्ट से मैं कुछ सॉटकर्स बना रहा हूं कुछ तरीके बता रहा हूं कैसे हम कॉफिसेंट करेंगे अगर तब यह मैनस में रहता है तो कैसी इसी लिह हम इसको find कर सकते हैं यह भी मैं आपको बता देता हूं किलियर है ना आप इसको note down कर लिए अच्छी तरह से इस ही है कुछ है नहीं इसमें अगर problem आती है तो आप मुझे बता सकते हैं comment कर सकते हैं comment करके इसको बताओगे तो मैं comment के थुरू बता दूँगा अगर नहीं आता तब भी तब मैं वीडियो बना दूगा क्लिए ना ओके तो इसके थुरू मैं कुछ मैं माइनस की रची मैं बता चाहां आपको देखो अगर हमारी एह जो क्या रही जाए माइनस का बन हो जाए कितना हो जाए माइनस का बन हो जाए तो सिंपली क्या के थो हुग है आपके स्कोर सिंपल बोल दोगे यह 1 प्लस x की बाव माइनस तो देखो इसके जो coefficient होता है क्या हो जाए ऐसके थो सबस्क्तव तो सब्सक्तर के रहा है नहीं माइनस मारी आपके सब्सक्तर क्या है जाए जाए नहीं मायनस किरों क्या होगे मैं थाम बढ़ाता हूं यह माइनस तूल हो जाता है कितना मुद रहेगा? यह माइनस तूल हो जाएगा सिंपल आप अब रतागलेस को 1 माइनस का में 2x अब देख्यों जो कॉफिसेंट निकालने है जो कॉफिसेंट 2 हो रहा है यह कोफिसें तू पोफिसेंट 4 का फावर क्या है? ध्री पहले से ख़ग niin रहे हमारेस के रहे है आप समय क्या है। को फसलिए दो रहे है रहे रहे हो रहे है माइनस का इक प्लस तब पिलस रहे गायको अ हमारे संवा निकिती की खाने बकावा तो हमारा पॉफिशन क्या होगा थी दो आर्ट एक्स की पावर आर्ट तो हमारे टंग है 3 हमारे निक पर जबागा है। अगर मैं अगर मैं पर इस तो टैनल किता हो हूं, रेक्षू पावर 10, अब कितना बोल दोगे? 11 यह हुआ सिर्दे सिर्दे तंक्या बंद दिया पिसकी 11 X कि बाव है 10 फाइन करतो कि अब कोफिशियन कोटा कोटे लिया मनोगा 10 कि अब प्लस 1 X कि बावर और सिंपल ही है सॉल प्रोग्में पहले बहा चुकानों कि असे सॉल प्रेसों को क्लियर अगर हम दोन ही मैंस मैंस होके तो इस अब क्लस को रहेंगी सिंपल प्रोग्में नहीं साथिर और आप कोफिशियन बढ़ा सकते हो एक क्या होगा और प्लस 1 कोफिशेंट रहेगा X कि बावर आगा अगर प्लस कोफिशेंट पूछ रहे तक यह होऊँचा आप स्टीव बलाई तो यह पोफिसे फान गड़ेखे को कैसे करेंगे r plus 1 into r plus 2 divided by 2 फिजिए है क्यों दायगा r plus 1 r plus 2 divided by 2 सिलिक्ट फॉर्मूला है इसके लिए क्या करेंगे देखे मैंने एक चीद आपकाई इसको उपन करतें solve करतें easy solve कर लेए देखे आपको मैं इसको फाइट गड़ना चाओको इसका उन्हें लेख दिया है minus 10 अब देखे इसको minus करेंगा पहली चीज एक इसमें पर q बहुत है तो minus करेंगा यहां तु में करेंगा r उपर q को लिखागा r उपर q मैंने गड़ना रगा 3 तो x कावर 3 मतलब पुझे ये बाला निकाला है तो यहां r में रगा 3 देखे लिखा r में क्या रखा? 3 तो 3 प्लस 1 क्या होगा? 4 3 प्लस 2 तो 5 क्लियर है? divided लर क्या होगा? 2 2 तू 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 4 2 तू यहां तो 5 मुझे 10 तू कितन आ गया? 10 तो आएदिया है अगर मैं क्या को दू? R equal to 5 गोजिया मैं अब 5 गोजिया मैं, तो simple off-solve कर चेले होगे क्या होगे? 5 plus 1, 6 6, और क्या होगे आपका? 6 plus 2, 8 और 3 से कर जाएगा तो 24 क्या जाएगा? 24 आपका? So coffee-sape-saal होगे 24 जाएगा, easy result कर दो होगे, सिंपल लिसमें के अगर नाइसे, R plus 1 into R plus 2 divided by 2, X to the power R, अप्डे़े, अप्डे़े, एक कम हें, जब Q की पावर में रेतर, 2 रेतर, अगर यहां पाज़, को मिनस मिनस वो जाएगी, क्या वा जाएगी, मिनस मिनस वो जाएगी, X जिबागा था, इसलिए, आप इसको solve करी लोगे, सिंपल पर इतरा, अगर हमारा, आपे, ऐसे ही एक चलिएगी, माइस का 4 होगा, तो क्या हो जाएगा, एक X का जो जाएगा, R plus 3, divided by 3 factorial, यह 2 factorial है, 2 into 1 है, तो 2 लिख लो, क्योंकि 2 into 1 को मादत नहीं हो रहा है, इसके मैं 3 factorial है, आगे क्या हो जाता हमारा, आपा, X plus 1, और खरादा, X plus 2, और X plus 3, और 3 factorial है, clear है ना, X plus 1, X plus 2, X plus 3, यहांके उजहे रहा, दिवाएगी इस 3, अगर माइस का 4 होगा, और plus माइस का आप लेएगे, आठे-स all कर लोगे, जैसे दिवाएगी जैसे कोफिजेंट हैगा, यहां आप सॉटकर बन चुदा है, इसके आप negative जो भी questions होंगे, negative index के जोगे questions होंगे, इस सॉटकर दिखा लोगे, आप इनको तो आप लग रखना, यहां तब आप लग रहने चाहिए यहां, ठोकर यह जोगी डाइट आता ही और डाइट आप लोगे कोफिजेंट पूछे रहे हैं तो, क्यास बाद आप एक्स की पावर, ठीका कोफिजेंट दाओ ऑगा, इस कावर ठीका कोफिजेंट दाओगा, यह वाला मुट्स वोट रखाई है, x plus 1, x plus 2 divided by 2 factor here, ठीक है, अब आप 4 दे नहीं, minus 4 दे नहीं, दिवाइड से लाइड 3 लाइड तो भी है, यह आप 6 वोज आपते हो, तो कि 3 into 2, 6 वोज आप, और r plus 1, r plus 2, r plus 3, clear, simple है न, आगे आप ऐसे कर सकते हो, इनको याद रखना, यह ह सब्सक्राइब लिए को लाइब करें, शेयर करें, ठीक है, इसके होपा बें questions भी आपको आदाना, next video करादा हुआ, आप चैनल को सब्सक्राइब करने, अपने दोस्तों से बोल दें, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए को भी सब्सक्राइबर बहुत नीचे, ठैंक यू झाल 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 झाल